नोणी में स्वास्ते विभाग द्वारा जन चेतना अभ्यान चला गया। इस मौके पर स्वास्ते विभाग द्वाग द्वाएं भी बित्रित की गई। इस मौके पर डॉक्टर अजे और हल्पेस इंडिया के समाजिक सुरक्षा अधिकारी मनोस बर्मा ने बताये कि करोनो बैक्सिन को लेकर अभी भी देश के नागरिकों में काफी ब्रहम और गलत ध धारनाए हैं। जिनें जागरुकता अभ्यान लगाकर दूर करने का प्रयास किया जा रहा है। साथ ही लोगों के स्वास्त की जाँच भी की जा रही है और रोगों से लड़ने के लिए उन्हें आविशिक दबाएं भी बित्रित की जा रही हैं। उन्होंने कहा कि करोना से लड़ने की शक्ति हमें करोना वैक्सीन से मिल सकती है इसलिए लोगों को जाग रुक किया जा रहा है कि वे जादा से जादा कॉविट वैक्सीन लगवाएं और समाच को करोना मुक्त करने में सहायक पनी करोना काल में बहुत कुछ देखा बहुत कुछ सीखा आज सीखने की इस कड़ी में स्वास्त विभाग सोलंद वारा एक अभ्यान जिसका नाम हमने जन चेतना अभ्यान दिया है उसको चलाया जा रहा है उसी कड़ी में आज चोथी पांचवी वार हम गाउं के प्रांगन में पहुंचे हैं पिछले दस दिनों के अंदर और जन समू तक एक संदेश लेकर जा रहे हैं कि जिस प्रकार से टीका करन का काम स्वास्त विभाग द्वारा शुरू किया गया है उसमें बढ़ चड़ कर लोग हिस्सा लें जब लोगों की बारी सुनिश्चित की जाएगी हम आम जन को त्यार कर रहे हैं कि जब भी टीका करन का काम आम जन के लिए शुरू होगा कोविट टीका करन का काम आम जन तक पहुंचाया जाएगा तो आम जन बिना किसी ब्रहम के बिना किसे संचे के बढ़ चड़ कर टीका करन में भाग लें मैंने लोगों को यही समझाने की कोशिश की है कि जादा से जादा जब टीका लगेगा तो ज्यादा से ज्यादा एक बड़ा जुन्ड जिसको हम हर्ड कहते हैं या जुन्ड कहते हैं वो रोगों से करोना जैसे रोग से लड़ने के लिए सक्षम हो जाएगा और यही एक कारगर तरीका अभी नजर आ रहा है कि टीके के माध्यम से हम करोना को हराएं मेरा नाम मनूज राजवर्मा है और मैं हेलपेज इंडिया में समाजिक सुरुक्षा अधिकारी के पत्पे कारे रत हूँ आज के दिन हमने जन चेतना अभ्यान के तहट सुर्थ विभाग सोलन के साथ एक awareness campaign जो की हमने यहाँ नौनी में पंचायत में किया है जिसमें की लोगों को करोना की वैक्सीन और करोना के बारे में जानकारी दिया है उनके प्रशनों का उत्तर दिया है साथ ही हमने इनको immunity boosters distribute किये हैं जो की इन्हें रोगों से लड़ने की शमता इनके बढ़ाएंगी जो की सौथ विभाग सोलन के द्वारा ही हमें दिये गए है तो यह कारे कराम हम जन जन जाकर गाओं गाओं जाके पंचायत पंचायत जाके अगले कुछ दिनों में करने वाले हैं इसी के तरह हमारा अभ्यान जो आगे भी जारी रहेगा और इसी के तरह साथ हमने health camp का भी आयोजन हम साथ साथ करेंगे आज लगभग हमने सौ से जादा लोगों को रोगों से लड़ने के लिए दवाया वित्रित की है और जो कि हम आगे सलोगडा में धरोट जुआना जी अपने बढ़ोग पंचायत और सबाठू और देउठी में यह कारे कराम हम जारी रखने वाले हैं